हेलो फिंस, गूड इनिंग, माइस्विद मेमरीज में आपका स्वागत है, मैं दीरज और आज आज तोड़ा डिफरेंट है, डिफरेंट क्यों है, क्यों है क्यों है क्यों कि आज ट्रेबल ब्लॉग नहीं है, तो आज क्या है, आज हम लोग बात करने वाले हैं, तस ऐसे अमे क्यों है, तो वर्ड नमबर वन, वर्ड नमबर वन है भाइला, भाइला मतलब होता है दोस्त, विकानिर की लोग इस वर्ड का बहुत जादा यूज़ करते हैं, इस तरीके से भाइला निया गएक रहे है, that means दोस्त ऐसा क्या कर रहे हो, है ना इंट्रेस्टिंग, वर्ड न मतलब होता है, early morning, इस तरीके से यूज़ करते हैं लोग, अरे यार, इतने जांजर के काईने उठा दियो, that means, अरे यार, इतना जल्दी क्यों उठा दिया, सुबह सुबह, तीसरा वर्ड है, बांडा, that means gate, जीब से वर्ड है, बड़ी इंट्रेस्टिंग है, बांडे का जाओ और वह gate बंद कर क्या हो, word number four, ताबरिया, बहुत यूज़ होता है, वाई-गाट, सुबह सुबह, जब बच्चे स्कूल जाते है, ताबरिया का मतलब होता है, बच्चे, use इस तरीके से लेते है, सगला ताबरिया कड़ा हो जाओ, स्कूल की गाड़ी आना लिया, that means, सारे बच्चे कड़े हो जाओ, तयार हो जाओ, स्कूल की गाड़ी आने वाली है, आपको लेने के लिए, word number five, गुमारिया, गुमारिया क्या होता है, पुराने गड़ जो होते थे, वहाँ किसी specific room के अंदर, जो basement होता था, उकसे गुमारिया कहता है, कैसे यूज़ करता है गुमारिया के लोग, और वो चातो, वो तो गुमारिया मायने राखोड़ जाए, वो चाता वो तो उस basement के अंदर रखा हुआ है, word number six, बचीड, बचीड का मतलब होता है, दुरगटना या accident, विकानेर के लोग इने कैसे यूज़ करते हैं, कोई बता हूँ, यार मैं तो बचीड जा रहा था, उसी नहां के मेरे साथ चोट कर दी, उसी ने मुझे धका दी दिया, इस तरह के words है, कमाल के शब्द है, word number seven, गुंजो, गुंजो क्या होता है, pocket, जेब, विकानेर के योग कैसे यूज़ करते हैं, जा बेटा, गुंजे में पैसा ले जा और दूद ल ले आओ, word number eight, सगड़ा, सगड़ा का मतलब होता है, all, सारे के सारे, कैसे यूज़ करते हैं, सगड़ा आठे बेटा कहीं करवा होते हैं, means, सारे के सारे आप लोग यहां बेटे क्या कर रहे हो, word number nine, खारो जैर, that means, बहुत ही ज़्यादा करवा, कैसे यूज़ करते हैं, अरे, ओ कहीं करियो, इतना जादा नमक डाल दिया, बिल्कुल कर वही होगी है, सबसी, देखे, word number nine के दरीक और नया word आगया, लून, नमक को बोलते हैं, लून, word number ten, सफेद जक, सफेद जक का मतलब होता है, बिल्कुल सफेद, आप लोग रहे हैं, अगर आपने पहले यह words सुने हैं, और इनके better meaning या definition जानते हैं, तो नीचे comment section में share कीजिए, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को like कीजिए, दोस्तों के साथ share कीजिए, comment कीजिए, subscribe कीजिए, और bell icon दबाना मत भूलिए,